अंजी तो कैसे हैं सारे भाई लोग अपनेए उमेद करता हुं दोस्तों हअन अवसका खेरिया सओंगे लेकिन धोस्तों खेड तो आप मिलोगों के नाम पर बठेदे हैं धर्म के नाम यदि फिल्मों के नाम पर दोस्तों आ पने बहुत सारे ऐसने इसे चेहरे देता हों जो पब्लिक के बीच से पुलिसी से घसित हुई लेकर के गई है एंड एक और है दोस्तों केकडी जिसका नाम मुझे नहीं पता अकसर इनके परीवार वाले लोगों ने इनके अंदर भरिया वही दोस्तों यह किसी भी कैमरे पे जाके उगलने लग जाते हैं तो दोस्तों ऐसे लोगों की अफ़ेर नहीं है यही लोग ते ही जो कि पठान के टैम पे इन्होंने बहुत ज़्यादा गंद फैलाई थी इन्होंने इस दोस्तों पठान को इतना ज़्यादा परमोट ही था लेकिन अभी हम लोग मिस कर रहे हैं इन लोगों को कि एक वार इस सामने आयतों सही कम से कम boyfriend दो करें अभी दोस्तों फटन करें लेकिन अभी इन लोगों को पर दोस्तों जिस तरीकिये दंडा बज़ रहा है इन लोग सादे सांध बैट गए और अभी यह जवान का कोई बॉयकॉट नहीं करने वाले हैं और इसके पीछे का सबसे बड़ा रीजन दोस्तों पठान की सक्सेस ही है जिसके बाद ये लोग कैमरा फेस करने की आउकात नहीं रखते हैं इन फैक ये लोग शीशे में भी अपना चाहरा नहीं देख पाते होंगे इस तरीके की शर्म महसू सोही होगी इने पठान की सक्सेस के बाद तो ये लोगों बहुत ज़्यादा मिश्च कर रहा हूं कास के एक बार ये बेशनों की तरह है और आजाएं कैमरे बे और आगर बोल दें कि जवान का बॉयकॉट करेंगे तो शायद दोस्तों यहीं रीजन है कि शारुक खान नहीं कहीं का नहीं छोड़ा ना तो दोस्तों के मने पर आकर फिल्म का बॉयकॉट कर सकते हैं नहीं जो इनकी बहुत ज़्यादा याद है लेकिन जितने में शारुक खान के फैन से दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना शारुक सलथा मेरी अपेल लगी कुछ तो ऐसा डाल दीया जाए ट्रेलर के जिसके बाद एक बार एक सेलाब तो आई जाए सोचल मीडिया पर बॉइकोट का में और वैसे भी दोस्तों इन बेशनमों को भी मौका मिलना चाहिए कैमरा फेस करने का रोख क्या हो तो आप लोग एक बार बॉइकोट का नारा लगना चाहिए लेकिन दोस्तों पुलिस भी सकत होगे इन लोगों की कोई बलदास नहीं की जाएगी पबलिक के बीच से इन्हें घसेट तो लेकर के जारी है खेर अच्छा है कि नफरत तो नहीं फैला रहे है गंदगी तो